अब रामानंद यादव और surendra yadav जैसे लोग आज मंत्री सरकार में बने हैं, अब ये अब सुशासन का पाठ पढ़ाएंगे। जिन लोगों के मुंह में खून लगा हुआ हो वो शाकाहारी बनने की बात कब से करने लगे? और उनको रोका किसने है? अगर आपको किसी को जांच कराना है तो जांच कराइए। bjp के लोगों का आप संपत्ति जांच कराइए, किसने रोका है? और आपके जो आका हैं जिसके कारण वो जेल में बंद हैं, और आपके जो दूसरे आजकल जिनको आप हीरो बना करके और अपने पार्टी का संचालन करा रहे हैं, उनके पास ये संपत्ति कहाँ से आई? कि खाता न बही, आज लालू जी जो कहें वही सही। तो उसी रास्ते पर तो राष्ट्रीय जनता दल आज भी चल रही है। आपने देखा होगा एक मंत्री बने, कानून मंत्री, और खुदे उनका परसों एक वारंट निकला हुआ था, उनको जाना था कोर्ट में, चले गए ओथ लेने के लिए। एक समय था दो हज़ार, ये उन्नीस सौ नब्बे से 2005 के बीच कि जब राष्ट्रीय जनता दल का टिकट जब किसी को लेना होता था और वो जब स्क्रीनिंग में जाता था, उससे पूछा जाता था कि डकैती कितना किए हो, मर्डर कितना किए हो, घर कितना लूटे हो, तब उसको टिकट दिया जाता था। ये कहाँ शहाबुद्दीन जैसे लोग ये किस पार्टी में थे? पूरे अपराध की यूनिवर्सिटी है राष्ट्रीय जनता दल। ये Bihar की जनता नीतीश कुमार को कभी माफ नहीं करेगी। Bihar की जनता ने एनडीए को शासन करने के लिए मैंडेट दिया था, इसके लिए नहीं दिया था कि आप अपना चौवालीस और पैंतालीस विधायक लेकर के जाके लालू जी की गोद में बैठ जाएंगे। पहले चाचा भतीजा से शुरू होकर के और जीजा साला तक पहुंच गया सारा मामला।
Bihar सरकार मंत्री हैं रामानंद यादव, उन्होंने कहा है कि सुशील कुमार मोदी कई जगह जमीन हड़पे हैं और कई जगह अवैध संपत्ति अर्जित की, उनकी संपत्ति की जांच कराई जाएगी। क्या आप लोग इससे सहमत हैं?
जिन लोगों के मुंह में खून लगा हुआ हो वो शाकाहारी बनने की बात कब से करने लगे? अब रामानंद यादव और सुरेंद्र और surendra yadav जैसे लोग आज मंत्री सरकार में बने हैं, अब ये अब सुशासन का पाठ पढ़ाएंगे। और उनको रोका किसने है? अगर आपको किसी को जांच कराना है तो जांच कराइए। bjp के लोगों का आप संपत्ति जांच कराइए, किसने रोका है? लेकिन पहले आप अपनी संपत्ति का तो ब्यौरा दीजिए। और आपके जो आका हैं जिसके कारण वो जेल में बंद हैं, और आपके जो दूसरे आजकल जिनको आप हीरो बना करके और अपने पार्टी का संचालन करा रहे हैं, उनके पास ये संपत्ति कहाँ से आई? तो देश के संवैधानिक संस्थाओं का मजाक ये लोग उड़ाते हैं। इन लोगों के लिए सीधे सीधे पहले कहा जाता था नब्बे से 2005 के बीच में कि खाता न बही, आज लालू जी जो कहें वही सही। तो उसी रास्ते पर तो राष्ट्रीय जनता दल आज भी चल रही है। आपने देखा होगा एक मंत्री बने, कानून मंत्री, और खुदे उनका परसों एक वारंट निकला हुआ था, उनको जाना था कोर्ट में, चले गए ओथ लेने के लिए राजभवन। तो ऐसे ऐसे लोगों का जमवाड़ा है महागठबंधन में। एक समय था दो हज़ार, ये उन्नीस सौ नब्बे से 2005 के बीच कि जब राष्ट्रीय जनता दल का टिकट जब किसी को लेना होता था और वो जब स्क्रीनिंग में जाता था, उससे पूछा जाता था कि डकैती कितना किए हो, मर्डर कितना किए हो, घर कितना लूटे हो, तब उसको टिकट दिया जाता था। ये कहाँ शहाबुद्दीन जैसे लोग ये किस पार्टी में थे? पूरे अपराध की यूनिवर्सिटी है राष्ट्रीय जनता दल, और आज Bihar सहमा हुआ है। और इसीलिए Bihar की जनता नीतीश कुमार को कभी माफ नहीं करेगी। Bihar की जनता ने एनडीए को शासन करने के लिए मैंडेट दिया था, इसके लिए नहीं दिया था कि आप अपना चौवालीस और पैंतालीस विधायक लेकर के जाके लालू जी की गोद में बैठ जाएंगे। और आप जो पूछा जाता है नीतीश जी से कहते हैं कि हमको मालूम नहीं है, तो मालूम किसको है? ये उत्तर प्रदेश के जोगी जी बताएंगे यहाँ के बारे में कि किसको मालूम है। यहाँ घटनाएं हो रही है, मुख्यमंत्री कहते हैं मालूम नहीं है। पहले चाचा भतीजा से शुरू होकर के और जीजा साला तक पहुंच गया सारा मामला। और फर्जी फोटो दिखाया जा रहा है। नितिन नबीन जी के घर में कोई उनको बधाई देने आया है, उनकी पत्नी बगल में खड़ी है तो उसका फोटो दिखाया जा रहा है। अश्विनी चौबे जी किसी सामाजिक कार्यक्रम में गए हैं, उनका बेटा वहां बैठा है तो उसका फोटो दिखाया जा रहा है। इससे बात बनेगी क्या? ये लोग तो समीक्षा बैठक कर रहे हैं ना विभाग में, और समीक्षा बैठक जहां कर रहे हैं बैठ करके, और वहां अगर किसी अपने शागिर्द को बिठाएंगे तो सवाल तो उठेगा।
मिथिलेश जी, आखिरी सवाल है, विधानसभा अध्यक्ष विजय सिन्हा ने अभी तक इस्तीफा नहीं दिया है, क्या इस्तीफा देंगे या फिर, क्योंकि जिस तरह से आपका सरकार गिर गया है, सत्ता में आप हैं नहीं, बहुमत में नहीं है, तो किस तरह देखते हैं इसको?
आगे आगे देखिए क्या होता है।
खेला बाकी है अभी क्या?
देखिए, राजनीति में तो खेला होते ही।
हम्म,
और विजय सिन्हा जी चूंकि इलेक्टेड अध्यक्ष हैं, उनको विधायकों ने चुन करके बिठाया है कुर्सी पे, तो हो सकता है कि माननीय अध्यक्ष महोदय के मन में होगा कि भाई मैं इस्तीफा क्यों दूं, अगर माननीय विधायकों ने हमको चुना है तो माननीय विधायक ही जब ये कहेंगे कि हाँ आप चले जाइए तो चले जाएंगे, इसमें क्या लगा हुआ है।
जी,
विजय सिन्हा जी को कुर्सी से कोई लोभ नहीं है, लेकिन विषय और जो ये ये प्रसंग चल रहा है, ये प्रसंग भारत Bihar की राजनीति के इतिहास में लिखा जाने वाला प्रसंग है, जिसमें एक अध्याय विजय सिन्हा के नाम से भी लिखा जाएगा।
एक और आखिरी सवाल मैं पूछना चाहूँ, क्योंकि लगातार मीडिया में सुर्खियां बनी हुई है और लगातार जनता भी जानना चाह रहे हैं कि जब आप लोगों के साथ थे तो Bihar में जंगल राज नहीं था, अचानक राजद के साथ ही 24 घंटे से 25 घंटे में Bihar में जंगल राज आ जाता है।
देखिए, हम लोग नहीं कहते हैं, आप प्रतिदिन आप मीडिया का कवरेज देखिए, लगातार घटनाएं हो रही हैं, बैंक लूटे जा रहे हैं। मेरे क्षेत्र में दो दिन पहले सीएसपी लूट लिया गया साढ़े दस बजे दिन में, और जहां भी घटना हो रही है पुलिस उसके बाद पहुंचती है। पुलिस का तो स्वभाव ही है, अभी जानते हैं। तो अब क्या है, पुलिस भी डर रही है। पहले क्या था कि पहले से पुलिस से अपराधियों को डर था, क्योंकि नियंत्रण जो था वो एनडीए का था। अब नियंत्रण क्या हो गया, rjd का हो गया। तो जब rjd का राज था तो आपको याद होगा कि पुलिस आगे भागती थी और गुंडे पीछे भागते थे, माने गुंडे पुलिस को भगाते थे। आज स्थिति वही होने जा रही है, पुलिस का मनोबल टूट गया पूरी तरह से। लगातार राष्ट्रीय जनता दल के जो दबंग नेता हैं वो धमकी दे रहे हैं प्रशासन को, और प्रशासन भी किंग कर्तव्य विमूढ़ है। जब मुख्यमंत्री ही कहीं इधर से उधर भाग जाएगा तो प्रशासन क्या करेगा? तो प्रशासन लाचार बना हुआ है और महागठबंधन के जो राष्ट्रीय जनता दल के नेता हैं वो तानाशाह की तरह काम कर रहे हैं। और जब कोई भी लोकशाही में तानाशाही हावी हो जाएगा तो आप जान लीजिए कि सारी स्थापित मान्यताएं टूटेंगी, और वही हो रहा है।
बिल्कुल, धन्यवाद बात करने के लिए। हमारे हमारे साथ बात कर रहे थे Mithilesh Tiwari जी, जो भाजपा के पूर्व प्रवक्ता विधायक हैं, उन्होंने तमाम सारे सवालों का जवाब दिया है और अभी कहा है Bihar में खेला होना बाकी है। देखते हैं Bihar की राजनीति में आगे क्या कुछ निकल करके सामने आता है। बहुत बहुत धन्यवाद।